हाँ जी, तो स्टूडेंट्स जो टॉपिक हमारे पास है that is what sustainable development. तो sustainable development में स्टूडेंट देखो समझना क्या है आपको, अलग अलग यूएन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंगली हमने क्या किया है, sustainable development को डिफाइन किया है। जब मैं sustainable development की बात करता हूं तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है वो डेवलपमेंट कंट्री के अंदर, वो डेवलपमेंट जो क्या होनी चाहिए, development that benefits, that benefits present as well as future generation. ठीक है, इसका मतलब क्या है, जैसा कि मैंने आपको बताया था ECONOMICS को पढ़ने का एक सबसे बड़ा मोटिव होता है सस्टेन होने का। सस्टेन होने का मतलब क्या है, सस्टेन होने का मतलब है आप जो चीज कर रहे हो प्रेजेंटली कर रहे हो, इस तरीके से होनी चाहिए कि फ्यूचर में भी आप उसी चीज को क्या कर सको, कंटिन्यू कर सको। जैसा एग्जांपल मैंने आपसे दिया था, मैंने आपको क्या कहा था, मान लो कोई एक पर्सन है वो पांच रुपए डेली के स्पेंड कर रहा है, ठीक है, कितने रुपए स्पेंड कर रहा है डेली के, पांच रुपए। अगर वो पर्सन पांच रुपए डेली के, अबे यार, हाँ जी, तो देखो स्टूडेंट्स बात हम कर रहे हैं sustainable development की। sustainable development एक ऐसी चीज है जिसके बारे में एक रफ आइडिया थोड़ा सा मैंने आपको पहले भी दिया था, मैंने आपको समझाया था sustainable development का मतलब क्या होता है। ये एक ऐसा अटेम्प्ट होता है जिसमें हम डेवलपमेंट को तो टारगेट करते हैं, लेकिन वो डेवलपमेंट जिसको हम टारगेट कर रहे हैं हम उसको सस्टेन करने की बात भी करते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये है कि मैं ये कोशिश कर रहा हूं, मैं ये अटेम्प्ट कर रहा हूं कि जो बेनिफिट्स आज मैं अपने एनवायरनमेंट से अवेल कर पा रहा हूं, यही बेनिफिट्स क्या हो मेरी आने वाली फ्यूचर जनरेशन है उनको भी मिले। मतलब जो क्वालिटी ऑफ लाइफ मैं एंजॉय कर पा रहा हूं, I just want कि वो सेम क्वालिटी ऑफ लाइफ जो मेरी आने वाली फ्यूचर जनरेशन है वो भी क्या करे, एंजॉय करे। ऐसा स्टूडेंट्स तभी पॉसिबल होगा जब मैं अपने नेचुरल रिसोर्सेज को इस मैनर में यूज करूंगा कि मैं उनको यूज करूंगा, एक्सप्लॉइट नहीं करूंगा। ठीक है, मैं जस्ट अपनी ग्रीड को सॉल्व करने के लिए, अपनी ग्रीड के पर्पस के लिए मैं नेचुरल रिसोर्सेज को यूज नहीं करूंगा। मैं क्या करूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि जो मेरी फ्यूचर जनरेशंस हैं वो फ्यूचर जनरेशंस को भी क्या मिले, उन सारी चीजों का इक्वल बेनिफिट मिले। तब जाके क्या होगा स्टूडेंट्स, तब जाके sustainable development हो पाएगा। ठीक है, जैसा कि कुछ पॉइंट्स मैंने आपके लिए लिखे हैं कि sustainable development में development which allow all future generations to have a potential average quality of life. इसका मतलब क्या है, ये वो डेवलपमेंट है जो सारे फ्यूचर जनरेशंस को अलाउ करती है कि उनको एक same average quality of life मिल पाए, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात वो कह रहा है कि एनवायरमेंटलिस्ट जो है वो कहते हैं कि सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या है। सस्टेनेबिलिटी का मतलब है एक अटेम्प्ट जो क्लैरिफाई करता है the desired balance between economic growth in one hand and environmental preservation on the other. इसका मतलब ये है कि यार आप यहाँ पे अटेम्प्ट कर रहे हो कि आप एक साइड तो अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ लेके आओ, मतलब जैसा कि मैंने स्टूडेंट्स पहले भी आपसे कहा था, ये मतलब नहीं है sustainable development का कि तुम ग्रोथ ना करो, तुम ग्रोथ करो, तुम पूरी ग्रोथ करो, लेकिन स्टूडेंट्स ध्यान ये रखना पड़ेगा कि जो ग्रोथ मैं कर रहा हूं वो ग्रोथ किसी का हार्म ना करे। बचपन से हमें सिखाया गया ना, एक बात सिखाई जाती है कि यार आप अपना फायदा कर रहे हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपना ऐसा फायदा नहीं करना जिससे किसी का नुकसान होता हो। ये हमें बचपन से सिखाया जाता है। तो वही जो सीख हमें बचपन से दी जाती है वही हमें अपनी आदतों में आज इनकलकेट करने की जरूरत है कि आज हम क्या सोचते हैं, एनवायरमेंट को कोई दूसरा नहीं सोचते, ठीक है। हमें लगता है एनवायरमेंट चल ठीक है, क्या हुआ, फर्क पड़ क्या रहा है। एनवायरमेंटलिस्ट कहते हैं कि यार देखो इकोनॉमिक ग्रोथ करना बहुत जरूरी है, ठीक है, तभी देश आगे बढ़ेंगे, तभी लोगों की जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो एनहेंस होगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है जो बढ़ेगा। लेकिन स्टूडेंट साथ ही साथ में जरूरी क्या है कि आप अपने एनवायरमेंट को प्रिजर्व भी करो। सिर्फ और सिर्फ आप अब क्या कर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ आप अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ में लगे हुए हो, इंडस्ट्रीज को बढ़ाने में लगे हो, सर्विस सेक्टर को बढ़ाने में लगे हो, एग्रीकल्चर सेक्टर को बढ़ाने में लगे हो, लेकिन, लेकिन अबव ऑल आप कभी भी अपने एनवायरमेंट की तरफ नहीं देखते कि जो आपके एक्शंस है उसका रिएक्शन आपके एनवायरनमेंट में क्या है, ठीक है। तो एनवायरमेंटलिस्ट यही कहते हैं कि सस्टेनेबिलिटी एक ऐसा अटेम्प्ट होना चाहिए जिसमें आप इकोनॉमिक ग्रोथ तो करें, ठीक है, मतलब पूरी तरीके से अपने जो ग्रोथ है उसको आप कैरी फॉरवर्ड करके ले जाएं, लेकिन साथ ही साथ में इस बात का ध्यान रखें कि किसी तरह का हार्म, किसी तरह का नुकसान ना हो, ठीक है। हाँ जी, तो स्टूडेंट्स बात करते हैं स्ट्रैटेजीज फॉर sustainable development की। इसका मतलब क्या है कि कौन-कौन से स्ट्रैटेजीज है जो हम sustainable development को अचीव करने के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखना। तो फर्स्ट पॉइंट हमें क्या दे रखा है, use of, use of non conventional sources of energy, use of non conventional sources of energy. सबसे पहला पॉइंट हमें क्या दे रखा है स्टूडेंट, सबसे पहला पॉइंट हमें दे रखा है non conventional sources of energy को यूज करना, ठीक है। अब non conventional sources of energy का मतलब क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर चैप्टर में मैंने आपको क्लियर किया था कि जब हम एनर्जी के सोर्सेज की बात करते हैं तो एनर्जी के सोर्सेज दो तरीके से होते हैं, एक होते हैं कन्वेंशनल सोर्सेज, एक होते हैं नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज।
कन्वेंशनल सोर्सेज का मतलब होता है वो सोर्सेज ऑफ एनर्जी जिनको हम एक बहुत लंबे टाइम पीरियड, मतलब प्रोलॉन्ग्ड पीरियड ऑफ टाइम से यूज करते आ रहे हैं। और non conventional sources of energy का मतलब क्या होता है, ये वो सोर्सेज ऑफ एनर्जी होते हैं जिनको हमने कुछ हाल फिलहाल रिसेंट टाइम में ही क्या किया होता है, डिस्कवर किया होता है, किसके लिए, अपनी प्रोडक्शन करने के लिए, ठीक है। तो ये पॉइंट हमें क्या कह रहा है कि हमें सबसे पहले non conventional sources of energy को यूज करना चाहिए, ठीक है, मतलब उन सोर्सेज ऑफ एनर्जी को यूज करना चाहिए जो हमने रिसेंट टाइम में क्या किए है, डिस्कवर किए है, किसको, अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए। जैसा कि एग्जांपल आपको याद होगा विंड एनर्जी की हमने बात की थी, ठीक है, तो विंड एनर्जी जैसी चीजों को हमें क्या करना चाहिए, यूज करना चाहिए। पहली फायदा, पहला फायदा यह है कि ये एक most recent form of energy है। दूसरा फायदा यह है कि ज्यादातर जो हमारे पास non conventional sources of energy हैं, ठीक है, उनसे पॉल्यूशन किसी भी तरीके का एमिट नहीं होता। तो पहली बात क्या होगी students, use of non conventional sources of energy, ठीक है, तो सबसे फर्स्ट थिंग यही होगी, ठीक है। इसके बाद स्टूडेंट्स हम क्या कर सकते हैं, इसके बाद हम यूज कर सकते हैं क्लीनर फ्यूल्स का, ठीक है। और इनफैक्ट स्टूडेंट देखो, इंफ्रास्ट्रक्चर में मैंने आपको काफी ज्यादा आ, अच्छे लेवल पे जाके क्लियर किया था कि किस तरीके से जो कि विंड एनर्जी है, जैसे कि काफी सारे एरियाज हैं हमारे, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहां पे विंड जो है वो एक रेगुलर बेसिस पे चलती है, ठीक है। तो वहां पे हम क्या कर सकते हैं, वहां पे हम बड़े-बड़े बड़े बड़े विंड मिल्स वगैरह लगा करके, ठीक है, वो जो फ्लोइंग एयर है उसके थ्रू मोटर्स को रोटेट करके क्या कर सकते हैं, अपने लिए एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकते हैं। इसके फायदे क्या होंगे स्टूडेंट्स, इसके सबसे पहले फायदा कि किसी भी तरीके का, किसी भी तरीके का कोई कंबशन नहीं है, आपने किसी चीज को जलाया नहीं है, ठीक है, किसी चीज को एक्सट्रैक्ट नहीं किया है, ठीक है, तो एक्सट्रैक्शन नहीं हुआ तो इसलिए रीजनरेशन की टेंशन नहीं, पहली चीज। दूसरी बात, आप किसी भी चीज को एज अ कंबशन, किसी भी चीज को आप जला नहीं रहे तो किसी भी तरह के गैसेस एमिट होने की टेंशन नहीं है। तो आप अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर रहे हो, मींस इकोनॉमिक ग्रोथ को टारगेट कर रहे हो, साथ ही साथ में आप किसको ध्यान दे रहे हो, आप अपने एनवायरमेंट को सस्टेन भी कर रहे हो, ठीक है। तो पहला फायदा ये हो सकता है, ठीक है। दूसरी चीज हमें, हमारे पास क्या है students, use of, use of cleaner fuels. Next हम क्या कर सकते हैं, use of cleaner fuels. Use of cleaner fuels का मतलब क्या है students, use of cleaner fuels का मतलब ये है कि आप सीएनजी का यूज कर सकते हो, ठीक है, एलपीजी का यूज कर सकते हो, काउडंग का यूज कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको समझाया था, हम क्या यूज कर सकते हैं, हम एलपीजी का यूज कर सकते हैं। जैसे कि आज भी अगर आप रूरल पार्ट में, इंडिया के रूरल पार्ट में अगर आज भी आप जाते हो, ठीक है, तो इंडिया के रूरल पार्ट में जाने के बाद आज भी क्या होता है, आज भी कहीं ना कहीं अगर आप देखो और समझने की कोशिश करो तो आज भी आप अगर वहां पे जाके देखो तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके पास घरों में चूल्हा नहीं है, ठीक है। तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग वुड, कोल, इन सबको यूज करके अपने घर पे खाना बनाते हैं और जो भी रिक्वायरमेंट्स है उसको पूरा करते हैं। तो अगर ऐसे में हमारी गवर्नमेंट अटेम्प्ट करे कि उन लोगों के घरों में एलपीजी सिलेंडर्स पहुंच जाएं, तो इससे क्या होगा, इससे एक तो उनकी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो तो पूरी होगी, प्लस कहीं ना कहीं जो एनवायरमेंट को हार्म हो रहा है वो भी होना बंद हो जाएगा। सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, जो अपने ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम्स है उन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में सीएनजी का यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो सीएनजी क्या है, क्लीनर फ्यूल है, जिसकी वजह से जो एनवायरमेंट है उस पर वैसे भी नुकसान नहीं पहुंचता, क्योंकि उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड, जो उसमें जो गैसेस एमिट होती है वो बहुत कम अमाउंट में प्रेजेंट होती है, जिससे कि नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो सेकेंड हम ये कर सकते हैं। थर्ड हमें जो स्ट्रैटेजी दे रखी है स्टूडेंट्स वो क्या दे रखी है, establishment of mini hydel plants, establishment of establishment of mini hydel plants, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम मिनी हाइडल प्लांट्स को स्टैब्लिश कर सकते हैं। मिनी हाइडल प्लांट्स को स्टैब्लिश करने का मतलब क्या है, देखो अगर आप पहाड़ों की तरफ को जाए, हिमाचल जाए, उत्तराखंड जाए, ठीक है, या फिर केरल की तरफ जाएं, गुजरात की तरफ, सॉरी गुजरात कह रहा हूं, गोवा की तरफ जाएं, ये जितने भी पहाड़ी एरियाज है, माउंटेन एरियाज है, यहाँ पे आपको अक्सर बहुत छोटी छोटी स्ट्रीम्स जो है वो फ्लो करती हुई दिखाई दे जाएंगी, वाटरफॉल्स वगैरह आपको यहाँ पे बहुत इजीली दिखाई दे, दे, दे जाएंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स वहां पे हम क्या कर सकते हैं, मिनी हाइडल प्लांट्स को स्टैब्लिश कर सकते हैं। ये भी हमने इंफ्रास्ट्रक्चर चैप्टर में क्लियर किया था, क्योंकि ये जो फ्लोइंग वाटर होता है जो स्ट्रीम्स के थ्रू बह रहा होता है, या फिर किसी भी जो अलग अलग जो मीडियम्स होते हैं जिसके थ्रू पानी बह रहा होता है, उससे क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, उससे हम अपनी मोटर जो है वो घुमा सकते हैं, टर्बाइंस रोटेट कर सकते हैं। और एक बहुत बड़े लेवल पे तो नहीं, लेकिन आसपास के जितने भी रूरल पार्ट हैं, जितने भी आसपास के पचास सौ घर है, उनके कंजम्पशन लायक इलेक्ट्रिसिटी हम केवल वहीं से क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप मिनी हाइड्रो प्लांट्स को स्टैब्लिश करें। देखो स्टूडेंट, जब हम बड़े बड़े हाइड्रो हाइड्रो प्लांट स्टैब्लिश करते हैं, मतलब डैम वगैरह, तो वो तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। क्यों? क्योंकि जो हाइड्रो प्लांट्स हम स्टैब्लिश करते हैं, डैम वगैरह जो हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, उसका नुकसान क्या है, उसका नुकसान ये है कि एक बहुत बड़े एरिया की जो लैंड होता है ये उसको खराब करता है, ठीक है। बहुत बड़े एरिया की लैंड को खराब करने के साथ साथ स्टूडेंट इसका और क्या नुकसान होता है, इसका और नुकसान ये होता है कि जितना भी आसपास का एरिया होता है उसकी जितनी भी प्रोडक्टिविटी हो, चाहे फिर वो एग्रीकल्चरल लैंड हो, वो भी वेस्ट हो जाती है, ठीक है। इसके साथ साथ स्टूडेंट स्टूडेंट और जो इसका नुकसान है वो क्या है, इसका जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा हाई है। मैं ऐसा नहीं कहता कि मिनी हाइडल प्लांट्स का जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो लो है, मिनी हाइडल प्लांट्स का इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी जो है वो हाई रहता है, लेकिन लेकिन इससे मिलने वाले बेनिफिट्स जो होते हैं वो उसकी कॉस्ट से बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है। जैसा आप याद करो ह्यूमन कैपिटल में मैंने आपको एक टॉपिक पढ़ाया था कि expenditure on education is an investment. क्यों? क्योंकि जब हम अपनी एजुकेशन के लिए पैसा खर्च करते हैं तो हम उस एक्सपेंडिचर से मेनी टाइम्स तक क्या कर सकते हैं, अपने लिए इनकम को अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे वही पॉइंट है कि अगर आप मिनी हाइड्रल प्लांट्स के एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर मनी स्पेंड करते हो, अगर आप मिनी हाइड्रल प्लांट्स के एस्टैब्लिशमेंट में मनी को स्पेंड कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो इनिशियल कॉस्ट डेफिनेटली आपकी थोड़ी हाई रह सकती है, लेकिन उनसे आने वाले बेनिफिट्स जो होते हैं स्टूडेंट वो फार मोर देन होते हैं, फार बेटर होते हैं जो इनिशियल आपने कॉस्ट लगाई होती है उससे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने फोर्थ पॉइंट की। फोर्थ पॉइंट का हमें दे रखा है traditional knowledge and practices. Traditional knowledge and practices, ठीक है, ट्रेडिशनल नॉलेज एंड प्रैक्टिसेस। अब ये ट्रेडिशनल नॉलेज एंड प्रैक्टिसेस का मतलब क्या है, इस बात को समझो। ट्रेडिशनल नॉलेज एंड प्रैक्टिसेस का मतलब स्टूडेंट्स ये होता है, जैसा कि आप जानते हो कि इंडिया सबसे ज्यादा रिच है अपने कल्चर को लेके, क्योंकि जितना पुराना कल्चर, जितना पुराना ट्रेडिशन इंडिया के पास है, उतना पुराना वर्ल्ड में किसी के पास भी नहीं है। और अगर हम उसी ट्रेडिशन को लेकर के स्टूडेंट्स बात करें तो इस ट्रेडिशन के अंदर हर एक चीज को करने के तरीके कैसे बताए गए हैं, आयुर्वेदा की मदद से बताए गए हैं, ठीक है, योग की मदद से बताए गए हैं, जिन सब के बारे में इनफैक्ट मैंने आपसे इंफ्रास्ट्रक्चर में एक, एक डिटेल डिस्कशन किया भी था, राइट, आपको होपफुली याद होगा। तो हमारे पास जो टेक्निकल नॉलेज है, ट्रेडिशनल नॉलेज जो है, ठीक है, हम उन्हीं को यूज करें। जैसे कि पहले ट्रेडिशनली क्या होता था, लोग पेस्ट जो मतलब मेन्योर था, ठीक है, फर्टिलाइजर के तौर पे मेन्योर्स को यूज किया करते थे, ठीक है, जो कहीं ना कहीं सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करता था और आपको एक हेल्दियर और टेस्टियर फूड देता था, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि जो मेडिसिन, आजकल जो हम मेडिसिन वगैरह यूज कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट पे बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रही है। हेल्थ एक्सपेंडिचर जैसे जैसे देशों में बढ़ते जा रहे हैं स्टूडेंट्स, एनवायरमेंटल कॉस्ट और बढ़ती जा रही है, एनवायरमेंट का नुकसान और होता जा रहा है। क्योंकि जब हम हेल्थ एक्सपेंडिचर्स की बात करते हैं तो बेसिकली हम क्या करते हैं, बेसिकली हम टारगेट कर रहे होते हैं किसका, हम टारगेट कर रहे होते हैं अपने लिए एक बेटर लिविंग स्टैंडर्ड का, ठीक है, एक बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ का, नहीं क्वालिटी ऑफ लाइफ तो नहीं बोलूंगा मैं, एक हेल्दी लाइफ का। वो हेल्दी ऑफ हेल्दी लाइफ आज की मॉडर्न टाइम में किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, ऑलमोस्ट केमिकल्स के ऊपर डिपेंड करती है। तो मतलब हमारे को हेल्दी रखने के लिए, हमें अच्छी हेल्थ देने के लिए जो फार्मास्यूटिकल्स की कंपनियां हैं वो रातों रात बहुत सारे केमिकल्स का यूज करती हैं, उनके रिएक्शंस के थ्रू मल्टीपल लेवल पे क्या बनाई जाती है, मेडिसिन बनाई जाती हैं, और ये केमिकल्स ही अगेन स्टूडेंट जब डिस्पोज किए जाते हैं तो एनवायरनमेंट को नुकसान करते हैं। तो अगर हम इन केमिकल्स वाली दुनिया से दूर निकल जाएं और वापस से इंडिया जो अपने ट्रेडिशनल नॉलेज और प्रैक्टिसेस को, आयुर्वेदा, यूनानी, इन सब चीजों की जिसकी प्रैक्टिसेस इंडिया करता आया था, हम वापस से वही करें तो इससे क्या होगा, हमारी हेल्थ जो लाइफ है वो तो हेल्दी रहेगी रहेगी, साथ में जो हमारे एनवायरनमेंट को जिस लेवल पे नुकसान पहुंच रहा है इन केमिकल्स की वजह से, वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ट्रेडिशनल नॉलेज एंड प्रैक्टिसेस जो है अगेन एक येट अनदर स्ट्रैटेजी है हमारे पास, किसके लिए, हमारे पास अपने sustainable development के लिए, ठीक है। फिर फिफ्थ पॉइंट स्टूडेंट्स हमें क्या दे रखा है, फिफ्थ पॉइंट हमें दे रखा है use of bio compost, use of Bio compost. Hopefully students आपने बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स देखे होंगे। उन एडवर्टीजमेंट्स में क्या दिखाया जाता है, उन एडवर्टीजमेंट्स में ये दिखाया जाता है कि जो केमिकल फर्टिलाइजर्स आप इरिगेशन के लिए या फिर केमिकल फर्टिलाइजर्स एचवाईवी सीड्स आप जो इनका यूज कर रहे हैं, इनको गिव अप करना शुरू करें, ठीक है। और कहां जाएं आप, सीधा ऑर्गेनिक फूड की तरफ जाएं। अब बायो कंपोस्ट में स्टूडेंट्स देखो क्या होता है, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। अगर आप अर्बन एरियाज में रहते हैं तो अर्बन एरियाज में काफी जो बड़े बड़े एरियाज है वहां पे आपको कुछ मशीन्स दिखाई देंगी। वो मशीन्स क्या करती हैं, उन मशीन्स का काम ये होता है जितना भी आपका जो फूड है, ठीक है, जो फूड खराब हो गया, जैसे आप मानते हैं कि भाई आपने रात को बनाया था, गर्मियों का टाइम है, रात को बनाया था, होपफुली आप क्या क्या पता आप किसी भी वजह से उसे गर्म करना भूल गए या कोई भी वजह थी, सुबह तक वो खराब हो गया, ठीक है, तो आप उसे फेंक देंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब क्या कर दी गई है, अब ऐसी बहुत बड़ी बड़ी एडवांस मशीन्स बना दी गई हैं, जो मशीन्स करती क्या है, ऐसे जितना भी आपके पास खराब खाना है, चाहे खराब खाना हो गया, खराब सब्जी हो गई है, खराब फ्रूट्स हो गए हैं, तो इस तरह के जो भी आपके ईटेबल आइटम्स हैं जो खराब हो चुके हैं, आप इस मशीन में, बहुत बड़ी मशीन होती है, इस मशीन में टन्स के हिसाब से वो फूड डाला जाता है। जितना भी रॉटन फ्रूट्स होता है, जितना भी आपका खराब, जितना भी पेरिशेबल आइटम्स होते हैं वो डाल दिए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इसको बहुत ज्यादा हैवी प्रेशर के अंदर कंपोस्ट किया जाता है। मतलब जैसे आपने देखा ना मकान वगैरह बनते हैं तो मकान में हम क्या करते हैं, वो जो मिट्टी रेत वगैरह लेके आते हैं उसको एक मिक्सचर के तौर पे एक मशीन में रोटेट किया जाता है, जिससे कि एक प्रॉपर एक उसका क्या किया जा सके, एक पेस्ट बनाया जा सके, जिस पेस्ट को आगे फिर हम क्या करते हैं, ब्रिक्स को जोड़ने के लिए यूज करते हैं। वैसे ये बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स होती हैं जो क्या करती हैं कि जितना भी खाना आपका खराब होता है उस सारे खाने को क्या करती हैं, ये कंपोस्ट करती हैं, ठीक है। कंपोस्ट करने के बाद इनको अलग अलग थैलियों में पैक करके, क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, इसमें आपके बचे हुए खराब खाने से क्या बनाया जाता है स्टूडेंट्स, ऑर्गेनिक मैन्योर बनाया जाता है, ठीक है। जैसे कि हम फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं, उन फर्टिलाइजर्स की जगह, केमिकल फर्टिलाइजर्स की जगह हम क्या कर सकते हैं, हम इन मैन्योर को यूज कर सकते हैं। इनका फायदा एक तो फूड ऑर्गेनिकली ग्रो होगा, जिससे हमारा जो ऑर्गेनिक फार्मिंग का मोटिव है वो भी पूरा हो जाएगा। और दूसरा फायदा जो स्टूडेंट्स हमें इससे होने वाला है वो क्या होने वाला है, हमारे एनवायरमेंट को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा, क्योंकि सॉइल की जो फर्टिलिटी है स्टूडेंट्स वो क्या रहेगी, मेंटेन रहेगी। क्या होगा, जो सॉइल की फर्टिलिटी है स्टूडेंट्स वो क्या रहेगी, मेंटेन रहेगी। So that is use of bio compost, ठीक है। इसके बाद स्टूडेंट्स हमें क्या दे रखा है, इसके बाद हमें दे रखा है six point, that is use of biopest, control of biopest, ठीक है, कंट्रोल ऑफ बायोपेस्ट। तो आज स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, मतलब अगर मैं बात करूं फार्मिंग के अंदर, तो फार्मिंग के अंदर जो सबसे बड़ा खतरा होता है वो होता है पेस्ट अटैक, ठीक है। फार्मर्स के लिए एक बहुत बड़े कंसर्न की जो चीज होती है वो क्या होती है, पेस्ट अटैक। वो बहुत इस बात से डरते हैं कि यार किसी भी तरीके से फसलों को पेस्ट अटैक ना हो, क्योंकि पेस्ट अटैक हुआ तो फार्मर की सारी मेहनत खराब, उसकी जो टोटल प्रोडक्शन है वो पूरी की पूरी खराब हो जानी है, राइट, ठीक है। तो पेस्ट, जब हम बात करते हैं कंट्रोल ऑफ बायोपेस्ट की, तो इसका मतलब क्या है स्टूडेंट्स, कंट्रोल ऑफ बायोपेस्ट का मतलब ये होता है कि जो भी पेस्ट आपके पास आता है, अटैक करता है आपकी लैंड को, आपके फार्म क्रॉप प्रोडक्शन को आप क्या करें, उसको बायो मतलब ऑर्गेनिकली ठीक करें। ऑर्गेनिकली ठीक करने का मतलब क्या है, अगेन जैसा कि मैं यहाँ पे ट्रेडिशनल नॉलेज की बात करूंगा तो ट्रेडिशनल टाइम पे लोग क्या करते थे, लोग जो पेस्ट कंट्रोल करते थे वो ट्रेडिशनल तरीकों से करते थे, ठीक है, मतलब कंप्लीटली ऑर्गेनिक तरीकों से करते थे, जिसमें किया क्या जाता था, नीम के पेड़, ठीक है, नीम के पेड़, नीम के पत्ते, इनसे बनाई हुई छोटी छोटी गोलियां बनाई जाती थी जिससे कि पेस्ट अटैक को कंट्रोल किया जाता था। होपफुली आपको पता होगा कि जब आपके पेरेंट, लाइक अगर आपकी दादी, ग्रैंड मदर, ग्रैंडफादर हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो वो लोग क्या कहते हैं, वो लोग कई बार कहते हैं कि जब आप ठंड के कपड़े पैक कर रहे होते हैं जनरली कि गर्मियों का सीजन आ गया, ठंड के कपड़े पैक करने हैं इस तरीके से, तो वो करते क्या है उस केस में, वो लोग उसमें ना नीम के पत्ते वगैरह डाल के बंद कर देते हैं। इससे क्या होगा, क्योंकि नीम का पत्ता जो होता है कड़वा होता है और उसमें कुछ स्टूडेंट्स क्या होते हैं, उसमें कुछ नेचुरली वो चीजें प्रेजेंट होती हैं कि वो किसी भी तरीके के पेस्ट को क्या कर सकता है, मार सकता है, ठीक है। तो पहले के लोग अपने फसलों को बचाने के लिए यही यूज किया करते थे। आज हम क्या यूज कर रहे हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स, और ये केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज कर रहे हैं स्टूडेंट्स हमें क्या कर रहा है, नुकसान दे रहा है। क्यों? क्योंकि केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज करने से शायद पेस्ट तो हम मार देते हैं, लेकिन वो पेस्ट यूज कहाँ हो रहा है, वो पेस्ट तो क्रॉप्स पे यूज हो रहा है। अगर वो पेस्ट जो हमने फर्टिलाइजर यूज किया है वो कहाँ पे यूज हो रहा है, क्रॉप्स पे। वही क्रॉप्स कहीं ना कहीं हम बाद में क्या करते हैं, इंटेक करते हैं। तो केमिकल तो केमिकल है, ठीक है, चाहे वो कीड़ों को मारने के लिए बनाया जाए, केमिकल किसी ना किसी अमाउंट पे केमिकल है, ठीक है। मानता हूं कि कीड़ों को मारने के लिए बनाया गया है तो उसके अंदर जो हार्मफुल, जो हैजार्डस चीजें होंगी वो बहुत कम होंगी, लेकिन है ना, तभी तो कोई लाइफ उससे भरी, ठीक है। इसका मतलब वही इंटेक अगर हम कर रहे हैं तो जो फूड इंटेक हम कर रहे हैं तो वो तो पहले से ही क्या है, वो तो पहले से अडल्टर्ड है, ठीक है, उसमें तो पहले से ही केमिकल्स एडेड है। तो इस वजह से स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं वो हमारे को नुकसान करता है और नेचर को तो करेगा ही करेगा, क्योंकि केमिकल्स है तो केमिकल्स सॉइल में जाएंगे और सॉइल की फर्टिलिटी को फिर क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। तो बायोपेस्ट कंट्रोल कर सकते हैं हम, ठीक है। इसके बाद स्टूडेंट्स क्या है, इसके बाद सबसे मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट, ठीक है। इसके बाद स्टूडेंट्स क्या है, मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट, मतलब वेस्ट को मैनेज किया जाए। जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया, क्या मैंने अभी आपको समझाया कि आप बायो कंपोस्ट के तौर पे क्या करते हो, जितना भी आपका वेस्ट है आप उसी वेस्ट को मैनेज करते हो, राइट। जितना भी आपका वेस्ट है आप क्या कर रहे हो, आप उसी वेस्ट को मैनेज कर रहे हो और एक फ्रूटफुल, एक प्रोडक्टिव रिसोर्स में कन्वर्ट कर रहे हो। तो सेम स्टूडेंट्स यहाँ पे वही कहा गया है कि जो भी आपका वेस्ट है आप क्या करें, आप उस वेस्ट को मैनेज करें, ठीक है। क्योंकि वेस्ट से अगर हम कुछ प्रोडक्टिव रिसोर्सेज निकाल सकते हैं, मतलब एक बेसिकली अगर मैं एक बहुत बेसिक सेंस में कहूं तो बाय प्रोडक्शन का टेक्निक्स हमें यूज करना चाहिए, ठीक है। बाय प्रोडक्शन की टेक्निक ये कहती है कि जब तुमने कोई सामान बनाया, उस सामान से जो मटेरियल बच गया उस मटेरियल से भी तुम कुछ प्रोडक्टिव बना लो बजाय उसको वेस्ट करने के, ठीक है। तो ये टेक्निक क्या कहती है, ये टेक्निक कहती है आपके पास वेस्ट को मैनेज करो। जैसे एग्जांपल देता हूँ, पुराने कपड़े वगैरह हो जाते हैं ना, ठीक है, तो लोग क्या करते हैं, कई बार लोग एक जगह कूड़ेदान में इकट्ठा करके जला देते हैं, ठीक है, काम किसी के भी नहीं आए, ठीक है, ना आपने डोनेट किए ना वो आपके काम में आए। लेकिन आपको पता होगा अगर आप अर्बन एरियाज में, रूरल एरियाज में रहते हो, ठीक है, सेमी अर्बन में भी रहते हो, तो भी आपने देखा होगा बहुत से लोग होते हैं जो क्या कहते हैं, जो आपसे ये कहते हैं कि आप अपने पुराने कपड़े हमें दे दो, उस पुराने कपड़े के इन रिटर्न में वो क्या करते हैं, थोड़े बहुत आपसे पैसे लेंगे और आपको वो क्या करेंगे, कारपेट्स बना के दे देंगे। होपफुली आपने अपने शहरों में इस चीजों को, एग्जाम्पल को देखा होगा, वो आपसे पुराने कपड़े लेंगे और आपके पुराने कपड़ों को यूज करके ही वो क्या बनेंगे, थोड़े सौ रुपए, दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए लेके आपको क्या बना दे देंगे, मैट्रेस बना के दे देंगे। आपका भी काम अच्छा हो गया कि चलो कभी भी नॉर्मली है तो घर में बिछाने के काम आ जाएगा आपके। So that is the idea student, आप अपने वेस्ट को क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। सो और इसके अलावा स्टूडेंट्स हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो बहुत सारे स्टेप्स इनिशिएट कर रही है, वो बहुत सारे स्टेप्स ले रही है टुवर्ड्स sustainable development. और ना केवल इंडियन गवर्नमेंट, वर्ल्ड के अंदर जितने भी गवर्नमेंट्स हैं, जितने भी कॉन्फ्रेंसेज हैं, वो सारे लगातार कोशिश कर रहे हैं कि किस चीज की, कि वो क्या कर सके, वो बस किसी भी तरीके से sustainable development के टारगेट को अचीव कर सके। So student that is the whole idea of sustainable development, ठीक है। होपफुली आपको यहां तक का सारा कॉन्सेप्ट sustainable development का भी समझ में आ गया होगा।